ठाकुर साहब, इसी कड़ी में छठ पूजा भी हमारे देश में बढ़ चढ़कर लोग मनाते हैं और बहुत ही फ़ेमस हो चुका है ये हमारा त्यौहार। तो इस त्यौहार के बारे में क्या बताना चाहेंगे आप?
देखिए, छठ पूजा अब खाली एक स्टेट तक, एक राज्य तक सीमित नहीं रह गया है। पूरे हिंदुस्तान में बड़ा ज़ोर शोर से मनाया जाता है और ये ऐसा अकेला त्यौहार है, हर जगह उगते को सलामी दी जाती है, चलती का नाम गाड़ी है। यहाँ पे जो डूबता हुआ सूर्य है ना, उसको भी अर्घ दिया जाता है। डूबते हुए सूर्य को नमस्कार किया जाता है, उसको पूजा जाता है। ये इस पर्व को और सारे पर्वों से अलग करता है, जो इसकी महत्ता है। और जितने भी छठव्रती होते हैं, जितने भी इसकी व्रत रखते हैं, वो ये मतलब निर्जल होते हैं, इतना कठिन व्रत है ये, लेकिन इतनी आत्मिक बल, इतनी शक्ति आ जाती है छठ व्रती में कि उसको पता भी नहीं पड़ता। तो मैं उनके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और जो ये आयोजन करते हैं, काफ़ी जगह नोएडा में भी जहाँ हम रहते हैं जगह जगह आयोजन है जगह जगह हम इसमें सम्मिलित होंगे। कहीं पानी की व्यवस्था नहीं हो पाती है तो एक सांकेतिक आर्टिफिशियल तालाब का भी निर्माण कर लेते हैं जगह जगह लोग। तो उसमें शासन प्रशासन को भी मदद करना चाहिए जगह जगह स्थान देना चाहिए कि लोग अपनी आस्था वहाँ पर जो उनके अंदर अंदर मन में है, उसको वहाँ पर कर सकें। मैं सभी छठ व्रतियों को, सभी देशवासियों को और जो ये जगह जगह आयोजन कर रहे हैं, उनको बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद देता हूँ। और जिन्होंने मुझे आमंत्रण किया है जगह जगह मैं जाऊँगा, उनको भी धन्यवाद देता हूँ। सभी देशवासियों को सूर्य उपासना के पवित्र पावन पर्व छठ की बहुत बहुत बधाई बहुत बहुत शुभकामनाएँ। जी, धन्यवाद।
जी, धन्यवाद।